सोशल मीडिया पे बहुत ही तेजी से व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप में बहुत ही तेजी से यह चीज वायरल किया जा रहा है कि 2023 में जो भी टॉपर बने हुए हैं, टॉपरों का लिस्ट यहाँ पे जारी हो चुका है। साइंस का यहाँ पे बताया जा रहा है कि साइंस में जो भी स्टूडेंट टॉप किए हैं, टॉपरों का नाम यहाँ पे है, कुल अंक प्रतिशत सब चीज बताया जा रहा है। यहाँ पे कॉमर्स का बताया जा रहा है, यहाँ पे आर्ट्स का बताया जा रहा है, कितना परसेंट ये सत्य है कि यही 2023 का इसी साल का ये है, कितना परसेंट सत्य है अभी आपको प्रूफ के साथ अभी आपको बताने वाले हैं। थोड़ा सा वेट कीजिए, अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कर दीजिए। देखिए ये कितना परसेंट सत्य है कि इसी साल ये 2023 का ये जो भी स्टूडेंट टॉप किया है यही है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा गया है, यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि Bihar board science topper list 2023 rank के छात्र का नाम, कुल अंक प्रतिशत सब चीज यहाँ पे बताया जा रहा है कि यहाँ पे सौरभ कुमार यानी साइंस में बताया जा रहा है कि साइंस topper list में बताया जा रहा है कि सौरभ कुमार, अर्जुन कुमार, राजकुमार, सेजल कुमारी, विष्णु कुमार, शुभम कुमार, वर्मा, संजीत कुमार। यहाँ पे साइंस में बताया जा रहा है, यहाँ पे कॉमर्स में बताया जा रहा है कि अंकित कुमार गुप्ता, विनीत सिन्हा, पीयूष कुमार, मुस्कान सिन्हा, अंजलि कुमारी, सुधांशु रंजन। इसी तरह यहाँ पे बताया जा रहा है कॉमर्स में, यहाँ पे आर्ट्स में बताया जा रहा है। तो चलिए ये कितना परसेंट सत्य है, क्योंकि देखिए कुछ स्टूडेंट व्हाट्सएप पर हमें ये भेजे कि भैया ये 2023 के जो भी स्टूडेंट टॉप किया है यही टॉपरों का यही नाम है क्या, बताइए। देखिए तो हम भी सोचे कि अभी तो टॉपर का वेरिफिकेशन चल रहा है, यानी एक लड़का भी बता रहा था कि भैया मेरा पंद्रह तारीख का टॉपर मेल आया, हम पंद्रह तारीख को जाएंगे वहां पे। तो हम भी सोचे कि अभी तो वेरिफिकेशन चल रहा है, ठीक है, टॉपरों का अभी कैसे हो सकता है यानी। तो हम देखिए हम देखिए क्या किए कि दो अब नेट पे यानी गूगल पे सर्च किए कि 2022 से यानी 2022 यानी ट्वेल्थ Bihar board 2022 topper list. तो देखिए तो सीधा सीधी लग गया, ठीक है, कि यहाँ पे साइंस का लग गया कि साइंस में गौरव कुमार यानी सौरभ कुमार, अर्जुन कुमार, राजकुमार, सीधा ये यही लग गया, ठीक है। तो चलिए ये यहाँ सीधा सीधी ये जान लीजिए, आप भी ये सर्च कर सकते हैं। क्रोम में जाइएगा, क्रोम में जाने के बाद ये लिखिएगा कि Bihar board अभी स्वतंत्र है, आप जाइए आराम से देख लीजिए, ये आपके पास भी आया होगा तो आप मिला लीजिएगा, ये 2022 का है। सीधा सीधे जान लीजिए कि इस साल का नहीं है। क्रोम में आप लिखिएगा Bihar board 12th या Bihar board 2022 topper list, आपको भेटा जाएगा, लाइन से सभी नाम भेटा जाएगा। तो इसी तरह आपको गुमराह किया जा रहा है, ठीक है, ये इस साल का नहीं है, ठीक है, 2022 का है। अभी तो टॉपर का वेरिफिकेशन चल रहा है, तो ये अभी से कैसे हो सकता है, ठीक है। तो सीधा सीधी आप जान लीजिए कि ये इस साल का नहीं है, 2022 का है, ठीक है। तो चलिए Result कब तक आने वाला है, टॉपर का इंटरव्यू तो चल रहा है, Result कब तक आने वाला है। जैसे ही Result आता है, क्लास टेंथ हो या class 12th हो, जैसे Result आता है तो वेबसाइट अब Bihar board का official site Bihar board online dot Bihar dot G O V dot in, वो साइट बहुत ही स्लो काम करने लगता है। अब बहुत सारे बच्चे हैरान हो जाते हैं। तो देखिए आप एसएमएस के माध्यम से आप अपना Result देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए एसएमएस में आपको लिख, लिखना है और छप्पन दो सौ तिरसठ आपको लिख देना है। लिखने के बाद रोल नंबर, यानी रोल नंबर इतना नंबर पे आपको एसएमएस में लिख कर रोल नंबर आपको सेंड कर देना है। देखिएगा एक या डेढ़ मिनट में यह बहुत ही जल्द आपका जो भी डिवीजन होगा आपको शो कर देगा, आपको दिखलाई दे देगा, ठीक है। तो चलिए जान गए ना, तो चलिए क्लास टेंथ और class 12th दोनों का Result कब तक आने वाला है बताते हैं। देखिए class 12th का Result 20 से 18 से 20 यानी 18 से 20 के बीच में आने का बहुत बहुत संभावना है। 18 तारीख को आने का और बहुत बहुत संभावना है। जैसे Result आता है घबराने का कोई बात नहीं है, बहुत ही आसान तरीका से आप अपना Result चेक कर लीजिएगा। एक प्रॉपर सा वीडियो आपको बना के आपको बतला देंगे। जो भी साइट है सही तरीके से काम करेगा या तो एसएमएस के माध्यम से जो भी साइट है सही तरीके से काम करेगा। जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पर आपको लौक रहा होगा आठ नौ गो साइट का नाम, इसमें से जो भी सही तरीके से काम करेगा आपको और बिल्कुल आपको प्रॉपर सा एक वीडियो बना के आपको बतला देंगे, ठीक है। टेंशन लेने का कोई बात नहीं है। वहीं पे मैट्रिक का Result कब तक आने वाला है, देखिए जैसे ही 18 या 19 या 20 से पहले 18 तारीख को आने का बहुत ही संभावना है। 12th का जैसे ही इतना 18 या 19 या 20 तारीख को जैसे ही Result जारी हो जाता है तो टेंथ का Result आने का और बहुत बहुत संभावना है। 30 से यानी आपका देखिए अब 25 से 30 के बीच में आने का बहुत बहुत संभावना है। 25 को आ जाए या 26 या 27 से, यानी 25 के 30 के बीच में आने का बहुत बहुत संभावना है, ठीक है। तो चलिए और टेंथ का भी जान गए, तो चलिए मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में।